Hi twelfties, welcome to easy way commerce classes. मैं हूं tabita और गाइस आज की इस वीडियो में हम अपने employment के चैप्टर को आगे बढ़ाएंगे। इससे पहले वाली वीडियो में गाइस हमने employment के मतलब को समझा था और उससे रिलेटेड काफ़ी सारी टर्म सीखी थी, जैसे वर्कर किसे कहते हैं, हमारी लेबर फोर्स किसे कहते हैं, वर्क फोर्स किसे कहते हैं, जो कि हमें जाननी ज़रूरी है जब हम इस चैप्टर को आगे बढ़े, राइट। तो आज के इस वीडियो में गाइस हम employment का मतलब, कितने टाइप की employment होती है वो सीखेंगे और उससे रिलेटेड काफ़ी सारा डेटा जो हमारी बुक में गिवन है परसेंटेज में, उसको भी समझेंगे, ताकि जब हमारे सामने गाइस हमारे क्वेश्चन पेपर पे वो डेटा आए तो हम उसे समझ सके और आंसर कर सके सही तरीके से। सो गाइस स्टार्ट करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर चैनल पर पहली बार आए हो और सब्सक्राइब अभी तक नहीं करा तो भाई गलत बात है, जल्दी से सब्सक्राइब करो। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आती है तो लाइक भी करना और आप अपने डाउट मेरे से youtube और इंस्टाग्राम पर मेरी आईडी है tabita massey, वहाँ पर पूछ सकते हो। अब आगे बढ़ते हैं गाइस। देखो employment किसे कहते हैं, बहुत सिंपल सा वर्ड है employment. Employment का मतलब होता है काम करके पैसा कमाना, employment है। अब चाहे वो आप अपना काम करो या फिर किसी और के लिए काम करो, that is employment. Doesn't mean कि आप अपना काम करोगे तो वो employment नहीं है या हम नौकरी पर जाएंगे तभी वो employment कहलाएगा, नहीं। Employment मतलब कोई भी काम करके पैसा कमाना employment है। अब कोई भी काम को गलत सेंस में मत लेना कि भैया चोरी कर लें और पैसा आ रहा है हमारे पास तो वो employment है। नो जी, गलत काम नहीं, मैं सही कामों के बारे में बात कर रही हूँ। सो employment कोई भी एक्टिविटी, employment क्या है basically is an activity. Activity बोले तो काम करना। Employment is an activity which enable a person, जो एक पर्सन को इनेबल करती है गाइस, लायक बनाती है किस चीज के, a person to earn a means of living, कि वो अपनी जीविका को अर्न कर सके, कमा सके। आज के टाइम में या पहले के टाइम में भी गाइस हमें अपनी जीविका चलाने के लिए, यानी कि अपने जीवन को चलाने के लिए क्या चीज़ की ज़रूरत होती थी या है, तो एक ही चीज़ है, that is money, पैसा। पैसा चाहिए हमें अपने जीवन को चलाने के लिए। तो जब भी हम कोई भी काम करके पैसा कमाते हैं तो उसे हम क्या कहते हैं, employment कहते हैं। सो बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है, employment is an activity which enable a person to earn a means of living। ठीक है, अब दो टाइप के employment होती है जो मैंने आपको बताया कि एक होता है self employment. Self employment का मतलब आप सबको पता है, आप अपना खुद का काम करते हो तो उसे self employment कहते हैं, यानी कि आप अपने खुद के रिसोर्सेज यूज करते हो, अपना खुद का बिजनेस सेटअप करते हो, वो self employment है। आप किसी के अंडर काम नहीं कर रहे हो, वो self employment है। उसी के अपोजिट क्या होता है, wage employment. जब आप किसी के अंडर काम करते हो या किसी कंपनी में काम करते हो और in return you get a wage और अ सैलरी, आपको इन रिटर्न सैलरी मिलता है, तो उसे wage employment कहा जाता है। wage employment में हम किसी और के लिए काम करते हैं, जबकि self employment में हम खुद के लिए काम करते हैं, अपने बिजनेस के लिए काम करते हैं। सो दो टाइप की employment है self and wage. Then wage employment again दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। First is the regular worker, या जिन्हें हम रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयज भी कहते हैं या रेगुलर सैलरीड वर्कर भी कहते हैं। ये कौन होते हैं गाइस? ये वो होते हैं जिनको काम करने के पैसे भी मिलते हैं, प्लस उसके साथ साथ उनको बहुत सारे अदर बेनिफिट्स भी मिलते हैं। जनरली आपने गवर्नमेंट जॉब के एम्प्लॉयज़ को देखा होगा कि उनको बहुत सारे बेनिफिट मिलते हैं कि अगर छुट्टी भी ले ली तो ज़्यादा सैलरी नहीं कट रही, पैसा आ रहा है, पेंशन का बेनिफिट मिलता है, सोशल सिक्योरिटी मिलती है, काफ़ी सारी चीज़ें जो हैं अदर बेनिफिट्स जो होते हैं, जैसे लीव का बेनिफिट उन लोगों को मिलता है कि छुट्टियां अगर ज़्यादा कर लेते हैं तो उनकी कैजुअल लीव या सिक लीव में वो सारी चीज़ें एडजस्ट हो जाती हैं। साल भर में उनको काफ़ी सारी लीव्स अलॉट करी जाती है। तो जब हमें हमारे काम में, यानी कि जब हम कहीं काम करते हैं और हमें ये बेनिफिट्स मिलते हैं कि हमें रेगुलर इनकम आ रही होती है, प्रोटेक्शन और रेगुलेशन फ्रॉम गवर्नमेंट के काफ़ी रूल्स उस पर एप्लीकेबल हो जाते हैं, जॉब सिक्योरिटी रहती है, सोशल बेनिफिट्स रहता है, जैसे हमारा पीएफ वगैरह कट रहा है। जब ये सारे बेनिफिट्स हमें मिलते हैं, पेंशन वगैरह मिलती है, तो हम किस कैटेगरी में आते हैं? रेगुलर सैलरीड एम्प्लॉयज की कैटेगरी में। और इसी के जस्ट अपोजिट होता है गाइस कैजुअल वर्कर, जिन्हें इनमें से कोई बेनिफिट नहीं मिलता, वो काम कर रहे हैं और पैसा कमा रहे हैं, उनको कोई भी सोशल सिक्योरिटी नहीं है, उनको कोई भी गाइस जॉब सिक्योरिटी नहीं है। भैया काम करना छोड़ेंगे सैलरी नहीं आएगी। जैसे कि प्राइवेट कंपनीज में ऐसा होता है कि आप जब तक काम कर रहे हो तब तक के पैसे मिलते हैं, कोई सोशल सिक्योरिटी नहीं है, कोई पेंशन वगैरह का बेनिफिट आपको नहीं मिलता है। उन्हें हम क्या कहते हैं गाइस? कैजुअल वर्कर कहते हैं। और आप लोगों को मैं अगर इंडिया का डेटा के बारे में बताऊं तो गाइस 52% इंडिया में सेल्फ एम्प्लॉयड लोग हैं और इसके बाद रेगुलर सैलरी जो है वो सिर्फ 18% है, यानी कि उनकी संख्या बड़ी ही कम है जो रेगुलर सैलरीड है। कैजुअल लेबर हमारे यहाँ पर 30% है गाइस, ठीक है। और इस डेटा के हिसाब से गाइस आप देख सकते हो कि कैजुअल वर्कर जहाँ पे ज़्यादा बेनिफिट्स नहीं है वहाँ पर ज़्यादा वर्कफोर्स हमारी काम कर रही है, जबकि रेगुलर सैलरीड में हमारे यहाँ पर सिर्फ 18% है। 2011-12 का डेटा है गाइस ये, जहाँ पर ये सारी चीज़ें बताई गई है। इसके बाद इन्हीं चीज़ों को गाइस हमने और डीपली पढ़ा है अपनी बुक में, जो मैं आज आपको बताने वाली हूँ। जैसे अर्बन और रूरल एरियाज के बारे में बात करें तो आपको इससे ये तो अंदाज़ा हो गया ना कि इंडिया में सबसे ज़्यादा अपना काम करने वाले लोग हैं, जिनकी संख्या कितनी है, 52% ऑफ the workforce, यानी कि जितने लोग काम कर रहे हैं उसमें से 52% लोग अपना काम कर रहे हैं और उसके बाद बचे हुए इनमें हैं। अब अगर हम बात करें गाइस अर्बन एरियाज में, अर्बन एरियाज में 43% सेल्फ एम्प्लॉयड है, 15% कैजुअल है, कैजुअल कम है जैसा, और रेगुलर सैलरी 42% है। हालांकि 43 और 42 में ज़्यादा फर्क नहीं है, बट अगर आप देखोगे गाइस तो 43% जो है हमारे सेल्फ एम्प्लॉयड है और उसके बाद रेगुलर सैलरीड है, क्योंकि अर्बन एरियाज में कंपनीज ज़्यादा है इस वजह से, और कैजुअल जो वर्कर्स हैं वो कम है। लेकिन इसके जस्ट अपोजिट अगर आप रूरल एरिया का देखो गाइस तो 56% जो है हमारे वो सेल्फ एम्प्लॉयड है और 35% काफ़ी ज़्यादा मात्रा हमारी कैजुअल वर्कर की है, जबकि रेगुलर सैलरी सिर्फ 9% है रूरल एरियाज में, क्योंकि वहाँ पे कंपनीज वगैरह इतनी ज़्यादा नहीं होती हैं। तो आपको ये चीज़ समझ आई क्यों ऐसा है, रेगुलर सैलरी क्यों गाँव में कम है, क्योंकि वहाँ पे इतनी कंपनीज वगैरह नहीं है गाइज, या जो भी हम लोगों को ये सारे बेनिफिट्स प्रोवाइड करा सके। इसके बाद इसी डेटा को गाइज मेन एंड वुमेन में डिवाइड किया गया है। जैसे मेन एंड वुमेन दोनों ही केसेस में self employment ज़्यादा है, मेन 51% है सेल्फ एम्प्लॉयड के केस में और वुमेन भी 56% है, यानी कि जितनी औरतें काम कर रही हैं उसमें से 56% औरतें self employment में काम कर रही हैं और 51% मेन काम कर रहे हैं, जितने भी आदमी लोग हैं उनमें से। आगे बढ़ते हैं गाइस, इसके अलावा कैजुअल में अगेन ज्यादा है, 29% लोग यानी कि आदमी लोग 29% कैजुअल में हैं और रेगुलर सैलरी में सिर्फ 20% है, उससे कम है, जो कि हमने इसके अकॉर्डिंगली देख रहे हैं हम लोग कि भैया सबसे ज़्यादा सेल्फ एम्प्लॉयड लोग हैं, उसके बाद आपके कैजुअल हैं और then regular salaried है। और सेम वे में गाइज लेडीज के साथ यानी कि वुमेन के साथ है, वुमेन कैजुअल 31% है और बची हुई सिर्फ 13% वुमेन हमारी रेगुलर सैलरीड में है। तो गाइज ये डेटा था जिसमें हमें काफ़ी सारी चीज़ों की नॉलेज दी गई है। नेक्स्ट वीडियो में हम इससे रिलेटेड और डेटा को समझेंगे जिसमें और हमें employment की डीप नॉलेज दी गई है कि कितने प्रतिशत किन किन कैटेगरी में सेक्टर वाइज लोग दिए गए हैं, जो कि हमारे लिए समझना और जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।